विद्यार्थियों, कल के वीडियो में हमने मुद्रा के अर्थ एवं उसकी आवश्यकता के बारे में अध्ययन किया था। आज हम मुद्रा के कार्यों का अध्ययन करेंगे। मुद्रा के चार कार्य महत्वपूर्ण माने गए हैं, जिनमें विनिमय का माध्यम, मूल्य संग्रह, लेखे की इकाई और विलंबित भुगतान का आधार। इनके अलावा भी बहुत से कार्य हैं जिन्हें तीन अलग अलग भागों में बांटा गया है। स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा होगा कि तीन प्रमुख जो कार्य हैं मुद्रा के अलग अलग भागों में बांटे गए हैं। प्राथमिक कार्य, द्वितीयक या सहायक या गौण कार्य यानी सेकेंडरी कार्य, और फिर है आकस्मिक कार्य। तो इस प्रकार से तीन अलग अलग भागों में बांटा गया है। प्राथमिक जो कार्य है उसमें है विनिमय का माध्यम और मूल्य का माप। जो इसके सहायक या सेकेंडरी कार्य हैं उसमें है मूल्य संग्रह, विलंबित भुगतान का आधार और मूल्य का हस्तांतरण। जो इसके आकस्मिक कार्य हैं उसके अंतर्गत साख का आधार, राष्ट्रीय आय के वितरण का आधार, उपभोक्ताओं व उत्पादकों द्वारा साधनों का सर्वोत्तम उपयोग और धन को तरलता प्रदान करना। तो इस प्रकार से इनके ये सारे कार्य हैं। अब हम एक एक कार्य को लेंगे। सबसे पहले हम लेते हैं मुद्रा के प्राथमिक कार्य। प्राथमिक कार्यों के अंतर्गत पहला है विनिमय का माध्यम। मुद्रा ने जो विनिमय के कार्य को वो बहुत ही काफ़ी सरल बना दिया है। आजकल की जैसी पेचीदा अर्थव्यवस्था है, इसमें विशिष्टीकरण, श्रम विभाजन, बड़े पैमाने का उत्पादन, विस्तृत बाजार आदि जो बातें हैं वो सामान्य हो गई है और ये सब मुद्रा के अभाव में असंभव सी थी। विनिमय का माध्यम बनकर के मुद्रा ने मानव की स्वतंत्रता को बढ़ाने में सहायता की है। अब वस्तुओं और सेवाओं के बदले पहले मुद्रा प्राप्त की जाती है और बाद में मुद्रा देकर आवश्यकता की वस्तुएँ व सेवाएँ प्राप्त की जाती है। इस प्रकार वस्तुओं व सेवाओं के आगे और पीछे मुद्रा रहती है जो विनिमय के माध्यम का कार्य करती है। विनिमय के माध्यम के रूप में भलीभांति कार्य कार्य कर सकने के लिए मुद्रा में कुछ गुण आवश्यक माने गए हैं, जिनमें है कि इसे आसानी से स्वीकार किया जाए, इसका वजन बहुत ही थोड़ा हो और इसका मूल्य ऊंचा हो, यह विभाज्य हो ताकि इसके द्वारा छोटे-छोटे भुगतान भी किए जा सकें एवं इसे आसानी से नकली या जाली न बनाया जा सके। इन लक्षणों के अभाव में यह विनिमय का माध्यम का कार्य सफलतापूर्वक नहीं कर पाएगी। मुद्रा का ये जो विनिमय के माध्यम का कार्य इतना महत्वपूर्ण है कि कुछ लेखक या कुछ अर्थशास्त्री केवल इसे ही मुद्रा का प्राथमिक कार्य मानते हैं और अन्य सभी कार्यों को सहायक या गौण मानते हैं। दूसरा जो इसका प्राथमिक कार्य माना जाता है वो है मूल्य का मापक या लेखे की इकाई यानी यूनिट ऑफ अकाउंट्स, जिसे हम लेखे के रूप में माप सकते हैं।
सभी प्रकार की वस्तुओं व सेवाओं का मूल्य मुद्रा में आंके जाने के कारण मुद्रा हिसाब किताब की इकाई के रूप में प्रयुक्त की जाती है। जैसा कि हम लिखते हैं, दस हज़ार रुपये क्रेडिट हुए, पाँच हज़ार रुपये डेबिट हुए। ऐसा पूंजीवादी, साम्यवादी व मिश्रित किस्म की, यानी सभी अर्थव्यवस्था में होता है। लेकिन मुद्रा का हिसाब इकाई के रूप में अपना कार्य बिना अपने अस्तित्व या वास्तविक अस्तित्व के भी कर सकती है। साम्यवादी समाज में यह संभव है कि प्रत्येक व्यक्ति को प्रति माह सरकारी भंडार से एक निश्चित मुद्रा राशि तक माल खरीदने की इजाज़त दे दी जाए। भंडार में वस्तुओं के मूल्य दिए होते हैं और प्रत्येक व्यक्ति निर्धारित मुद्रा राशि तक वस्तुओं को खरीद सकता है। एक सीमा तक पहुंचकर वह अपने आप रुक जाएगा। इस स्थिति में मुद्रा विनिमय के माध्यम के रूप में तो प्रयुक्त नहीं हुई है, लेकिन हिसाब किताब की इकाई के रूप में प्रयुक्त हो गई है। तो सरकारी भंडार के खातों में यह केवल हिसाब के लिए काम में लाई जा सकती है। इसी प्रकार से जो विभिन्न परियोजनाएँ होती है, उनकी लागत और लाभ की तुलना करके उनमें से चुनाव करने के लिए भी मुद्रा का उपयोग हिसाब लगाने में किया जाता है। मुद्रा का जो ये कार्य है, यह आजकल बहुत ही महत्वपूर्ण हो गया है। विनिमय के माध्यम के रूप में काम करने के लिए मुद्रा में सामान्य स्वीकृति, विभाज्यता और वहनीयता आदि गुणों की आवश्यकता होती है, लेकिन हिसाब किताब के लिए इन गुणों की आवश्यकता नहीं होती है। तो इस प्रकार से एक साम्यवादी समाज को भी मुद्रा का उपयोग लेखे की इकाई के रूप में अवश्य करना होता है। हालाँकि साम्यवादी मुद्रा विरोधी माने जाते हैं और वे इसको समाप्त करने का दावा भी करते हैं, लेकिन कुछ विद्वानों का ऐसा मत है कि आधुनिक अर्थव्यवस्था को विनिमय के माध्यम के रूप में त्यागने की बात तो सोच सकती है, लेकिन लेखे की इकाई के रूप में इसका त्याग कर सकना असंभव है। तो मुद्रा का जो ये कार्य है, मूल्य का मापक या लेखे की इकाई के रूप में, ये सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण माना जा सकता है आजकल की अर्थव्यवस्था में। फिर हम आते हैं इसके सहायक कार्य या सेकेंडरी कार्यों पर, जिनमें सबसे पहला है मूल्य का संग्रह। तो मुद्रा के रूप में भविष्य के लिए मूल्य संग्रह या धन संग्रह का कार्य आसान हो जाता है। इससे भविष्य में वस्तुएँ और सेवाएँ खरीदने की शक्ति का संग्रह किया जा सकता है। लेकिन इस कार्य की सफलता भी इस बात पर निर्भर करती है कि मुद्रा का मूल्य स्थिर बना रहे, यानी वस्तुओं के मूल्य स्थिर बने रहें। यदि वस्तुओं के मूल्य बढ़ जाते हैं तो मुद्रा का मूल्य घट जाता है। ऐसी स्थिति में मुद्रा संग्रह करने वाले व्यक्ति को यह पता नहीं रहता कि उसने जो मुद्रा संग्रह की है उसका वस्तुओं व सेवाओं के रूप में कितना मूल्य है। तो सामान्य कीमत स्तर में वृद्धि होने से मुद्रा की उपयोगिता धन संग्रह के रूप में घट जाती है। धन संग्रह का कार्य बॉन्ड या शेयर खरीद कर भी किया जा सकता है अथवा बैंक में बचत जमा के रूप में भी किया जा सकता है, लेकिन मुद्रा पूर्ण रूप से तरल होती है और इसका हम चाहे जैसी इच्छा अनुसार उसका उपयोग कर सकते हैं।
यदि अकेला व्यक्ति मुद्रा का संग्रह करता है तो वह करने पर उसे दूसरे व्यक्ति का माल मिल जाता है, लेकिन यदि समस्त समाज अपनी मुद्रा को बचाता है और आगे चलकर उसका उपयोग करता है तो उपभोग के लिए माल उपलब्ध नहीं होगा, ऐसा विभिन्न अर्थशास्त्री मानते हैं। इस प्रकार से जो बात एक व्यक्ति के लिए सही होती है वो संपूर्ण राष्ट्र के लिए सही हो कोई जरूरी नहीं है, और हम समष्टिगत विरोधाभास के अंतर्गत ये पढ़ चुके हैं। इसलिए अगर समस्त समाज बचत करता है, हम उसमें पढ़ा है कि अगर एक व्यक्ति बचत करता है तो उसके लिए अच्छा है, लेकिन यदि संपूर्ण राष्ट्र के नागरिक बचत करने लग जाएंगे तो आय पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा। तो ये समष्टिगत जो विरोधाभास है उसके अंतर्गत पढ़ चुके हैं। और मूल्य संग्रह के रूप में मुद्रा के इस कार्य की सफलता इस बात पर निर्भर करती है कि भविष्य में जब वस्तुओं और सेवाओं की आवश्यकता हो तब वे उपलब्ध हो सके। यदि भविष्य में आवश्यकता पड़ने पर वस्तुएं और सेवाएं उपलब्ध नहीं होगी तो मुद्रा का ये कार्य विफल हो जाएगा। मुद्रा के मूल्य संग्रह वाले कार्य के कारण ही देशों में आय की असमानता भी उत्पन्न होती है, क्योंकि कुछ लोग जो है अपने यहाँ मुद्रा को बचा बचा करके संग्रह करके रख लेते हैं और शेष लोग कम आमदनी के कारण ऐसा नहीं कर पाते हैं। फिर जो इसका सेकेंडरी कार्य है वो है विलंबित भुगतान का आधार। मुद्रा का उपयोग करके हम वस्तुओं और सेवाओं का भुगतान स्थगित कर सकते हैं, जैसे ऋणों के भुगतान का ये आधार बन सकती है। लेखे की इकाई में समय तत्व और जुड़ जाता है क्योंकि भुगतान भविष्य में किया जाता है। आधुनिक समाज में ऋणों का अत्यधिक विस्तार हुआ है और इसका अधिकांश जो श्रेय है वो मुद्रा के आविष्कार को ही दिया जा सकता है। सरकार व व्यवसाय काफ़ी मात्रा में ऋण लेते हैं, उपभोक्ता वर्ग भी ऋण लेता है। अतः मुद्रा के ऋण के लेन देन को बड़े पैमाने पर संभव व सुगम बनाया है। कुछ लेखक जो है वो मुद्रा के जो अन्य कार्य हैं जैसे हस्तांतरण है, साख का आधार है, राष्ट्रीय आय के वितरण का आधार है, उत्पादक एवं उपभोक्ता उत्पादकों के सर्वोत्तम उपयोग की भी चर्चा करते हैं। तो हम विलंबित भुगतान के आधार के बारे में बात कर रहे थे। तो विलंबित भुगतान के आधार के रूप में जो है हम इसका भुगतान स्थगित कर सकते हैं। मान लीजिए हमें कुछ समय पश्चात किसी का ऋण चुकाना है तो हम मुद्रा के द्वारा चुका सकते हैं। नेक्स्ट है फिर इसका कार्य की मूल्य का हस्तांतरण। तो मुद्रा केवल जो है मूल्य संग्रह का काम नहीं करती है, यह क्रय शक्ति का हस्तांतरण एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को, एक स्थान से दूसरे स्थान को सुगमता पूर्वक करती है।
यानी अगर हम जिस व्यक्ति को रुपए देंगे तो हमारे पास जो क्रय शक्ति थी वो उसके पास चली जाएगी। अगर हम मान लीजिए शेरगढ़ से जोधपुर पैसे भेज देते हैं, अगर वहाँ बच्चा पढ़ता है तो जो पैसे हम खर्च कर सकते हैं वो पैसे वो बच्चा जो पढ़ाई कर रहा है वो खर्च कर सकता है। तो इस प्रकार से हम एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को और एक स्थान से दूसरे स्थान पर इसका हस्तांतरण कर सकते हैं क्रय शक्ति का। इससे जो विनिमय का क्षेत्र है वो काफ़ी विस्तृत हो जाता है। मुद्रा का जो ये कार्य है, ये जो हमने पूर्व के जो कार्य पढ़े हैं, विनिमय का आधार, मूल्य का मापक, मूल्य संग्रह और विलंबित भुगतान का आधार, इन्हीं में से निकला हुआ है। केवल अंतर इतना है कि आधुनिक अर्थव्यवस्थाओं में लेन देन के बढ़ने से मूल्य का हस्तांतरण काफ़ी बड़े पैमाने पर होने लगा है। नेक्स्ट फिर हम आते हैं कि मुद्रा के आकस्मिक कार्य, और यहाँ सहायक कार्य प्रिंट हो गया है, इसको इग्नोर करें, इसकी जगह है आकस्मिक कार्य। आकस्मिक कार्यों के अंतर्गत हम पहले लेते हैं कि मुद्रा जो है वो साख का आधार है। Money is the basis of credit. आजकल जो व्यापारिक बैंक है वो साख का निर्माण करते हैं। जब हम आगे पढ़ेंगे व्यापारिक बैंकों तो उसमें आप पढ़ेंगे कि किस प्रकार से व्यापारिक बैंक साख का निर्माण करते हैं। वे नकद जमा के प्राप्त होने पर उसकी कुछ गुणा राशि ग्राहकों को उधार दे सकते हैं। व्यापारिक बैंक जिस साख का निर्माण करते हैं उसका आधार नकद राशि जमा ही होती है। वे खाली कल्पना के रूप में साख का निर्माण नहीं करते हैं। जैसे मान लें कि आ, किसी बैंक में सौ रुपये की नकद जमा राशि प्राप्त हुई है और बीस प्रतिशत रिजर्व अनुपात के आधार पर वो बीस रुपये तो अपने पास रख लेता है और शेष अस्सी रुपये के आधार पर वह चार सौ रुपये की नई साख जमा या नई जमा का निर्माण कर लेता है। यानी वो बीस रुपये सौ रुपये में से अपने पास रखेगा और अस्सी रुपये आगे किसी को उधार दे देगा। जब वो उधार देगा तो उसके बैंक खाते में जमा करवाएगा, तो वो फिर उसके अस्सी रुपये जमा बढ़ गए। अब उस अस्सी रुपये में से वो फिर बीस प्रतिशत सोलह रुपये अपने पास रखेगा और चौंसठ रुपये फिर आगे उधार दे देगा। इस प्रकार से ये प्रक्रिया चलती रहेगी और चूंकि बीस प्रतिशत रिजर्व अनुपात है इसलिए सौ रुपये नकद जमा प्राप्त होने पर वह चार सौ रुपये की नई साख जमा का निर्माण कर लेता है। तो इस प्रकार से जो मुद्रा होती है वही साख के निर्माण का आधार बनती है। ज़्यादा मुद्रा होने पर ज़्यादा साख व कम मुद्रा होने पर कम साख का निर्माण हो पाता है। नेक्स्ट जो इसका आकस्मिक कार्य है वो राष्ट्रीय आय के वितरण का ये आधार है। जो उत्पादन के जो साधन हैं, जैसे मानते हैं भूमि, पूंजी, लगान, श्रम, उद्यमी, है ना, तो इन सबको जो प्रतिफल दिया जाता है वो मुद्रा के रूप में दिया जाता है। अगर मुद्रा नहीं होती तो लगान, ब्याज, मजदूरी, मुनाफों आदि का प्रतिफल का भुगतान करना कठिन हो सकता था। तो राष्ट्रीय आय का वितरण मुद्रा के आधार पर ही संभव हो सकता है। साधनों के प्रतिफल साधनों की कीमतों से निर्धारित होते हैं और इसमें मुद्रा अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। जैसे एक कारीगर अगर एक हज़ार रुपये लेगा तो वो मुद्रा के रूप में बताता है कि मैं एक हज़ार रुपये लूँगा। तो प्रतिफल देना या राष्ट्रीय आय का वितरण करना इसी प्रकार से मुद्रा के कारण संभव हो सका है।
नेक्स्ट फिर है कि इसका आकस्मिक कार्य की उत्पा, उत्पादकों एवं उपभोक्ताओं द्वारा साधनों का सर्वोत्तम उपयोग किया जा सकता है। हम सब जानते हैं कि एक उपभोक्ता जो है वो अपने सीमित साधनों को खर्च करके अधिकतम उपयोगिता प्राप्त करने के लिए सीमांत उपयोगिताओं का अनुपात उनकी कीमतों के अनुपात के बराबर करता है। हम माइक्रो इकोनॉमिक्स में पढ़ चुके हैं, है ना, कि मार्जिनल यूटिलिटी एम यू बटा P X is equal to M U Y बटा पी वाई, तो वो दोनों का अनुपात बराबर करता है। इसी प्रकार से एक उत्पादक अपना लाभ अधिकतम करने के लिए उत्पादन के विभिन्न साधनों की सीमांत उत्पादकताओं के अनुपात को साधन कीमतों के अनुपात के बराबर करता है। इसी प्रकार हम उत्पादन के नियम में पढ़ चुके हैं कि एम पी एल बटा sorry M P P L बटा एम पी पी सी यानी सीमांत भौतिक उत्पादन श्रम का बटा सीमांत भौतिक उत्पादन पूंजी का बराबर होता है श्रम की कीमत बटा पूंजी की कीमत के। लेकिन इन जो संतुलन की दशाओं को प्राप्त करने में जो मुद्रा है वो कीमत प्रणाली के माध्यम से सहायता देती है, तो मुद्रा साधनों का आवंटन करने में भी सहायक होती है। नेक्स्ट जो फिर इसका कार्य है वो है धन को तरलता प्रदान करना, लिक्विडिटी टू वेल्थ, यानी मुद्रा धन के विभिन्न रूपों में जैसे मकान है, कार है, जेवर है, शेयर है, ऋण पत्र है आदि को तरल रूप प्रदान करती है। अगर हमें पैसे की आवश्यकता है, हम मकान बेचना चाहते हैं तो मुद्रा के रूप में हम मकान को बेच सकते हैं और उसके बदले में मुद्रा प्राप्त कर सकते हैं। इन सभी के अपने अपने बाजार होते हैं और हम बाजारों में जाकर के इनको बेच के नकद राशि प्राप्त कर सकते हैं। तो मुद्रा धन के विभिन्न रूपों का न केवल मूल्य आंकती है बल्कि इनको आवश्यकता अनुसार तरल रूप भी प्रदान करती है। जब भी हम किसी मकान या जमीन के टुकड़े के बारे में पूछते हैं कितने का है, तो उसे मुद्रा के रूप में व्यक्त किया जाता है कि पचास हज़ार रुपये बीघा है, या ये मकान जो है पच्चीस बाई पचास का जो प्लॉट है वो पाँच लाख रुपए का है। इससे परिसंपत्तियों को मुद्रा में व मुद्रा को परिसंपत्तियों में बदला जा सकता है। इससे पूंजी की उत्पादकता भी बढ़ती है, क्योंकि जब हम मुद्रा के रूप में मापते हैं तो हम मुद्रा के रूप में लेन देन करके और उन वस्तुओं को खरीद सकते हैं। नेक्स्ट जो इसका जो कार्य है वो है बचतकर्ताओं को निवेशक से मिलाना। आधुनिक समाज में ये जो मुद्रा का कार्य है ये बहुत ही महत्वपूर्ण हो गया है। ज़्यादातर बचत जो है वो परिवार द्वारा की जाती है, लेकिन वे उसका पूरा निवेश स्वयं नहीं करते हैं। सरकारें एवं फर्में पारिवारिक बचतों को उधार लेकर निवेश में लगाती है। हम जो पैसा बचत करते हैं बैंक में, तो उद्योगपति और सरकार बैंक से उधार लेती है और उसे निवेश करती है। तो बचत और निवेश में मुद्रा जो है एक कड़ी स्थापित करती है। मौद्रिक संस्थाओं के माध्यम में माध्यम से जैसे बैंकों, वित्तीय संस्थाओं, शेयर बाजार आदि की भी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। बचतकर्ता और निवेशकर्ता के बीच वित्तीय जो मध्यस्थता है उसका महत्व दिनों दिन बढ़ता जा रहा है। इससे सभी को लाभ पहुँचता है। इसके लिए भारत में भी कई संस्थाएँ हैं, जैसे म्यूचुअल फंड है, नए मौद्रिक प्रपत्रों हैं, जैसे जो है डिपॉजिट सर्टिफिकेट्स होते हैं आदि की शुरुआत की गई है और उन सब का मूल्य जो है मुद्रा के रूप में ही आंका जाता है। तो इस प्रकार से हमने देखा कि मुद्रा के कार्य कौन कौन से हैं। मुद्रा के प्राथमिक कार्य, मुद्रा के सहायक कार्य और मुद्रा के आकस्मिक कार्य। मुद्रा के प्राथमिक कार्यों के अंतर्गत आता है विनिमय का माध्यम और मूल्य का मापक। फिर मुद्रा के द्वितीय गौण या सहायक यानी सेकेंडरी कार्यों के अंतर्गत आते हैं मूल्य संग्रह, विलंबित भुगतान का आधार यानी देरी से भुगतान किया जा सकता है और मूल्य का हस्तांतरण, क्रय शक्ति एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में और एक स्थान से दूसरे स्थान को हस्तांतरित की जा सकती है। फिर इसके जो आकस्मिक कार्य हैं उनमें साख का आधार, राष्ट्रीय आय का वितरण, उपभोक्ताओं एवं उत्पादकों द्वारा साधनों का सर्वोत्तम उपयोग करना और लास्ट फिर धन को धन को तरलता प्रदान करना। और एक अंतिम हमने देखा था कि बचतकर्ता को निवेशकर्ता से मिलाना। तो ये मुद्रा के जो है वो महत्वपूर्ण कार्य हैं।